दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे किस तरह हम upgrade कर सकते हैं Windows 10 को Windows 11 में। ऑफिशियली update है। सबसे पहले आपने क्या करना है, विंडो प्लस आर प्रेस करना है। रन कमांड हमारे पास कुछ इस तरह से अपीयर होगा। यहाँ पर हमने टाइप करना है विनवर। तो जैसे ही विनवर टाइप कर लेंगे और ओके के बटन पर अप्लाई करेंगे, तो जैसे ही ओके के बटन पर अप्लाई करेंगे एक मिनी बॉक्स हमारे पास अपीयर होगा। इसको थोड़ा जूम करते हैं। जूम करने के बाद अगर यहाँ पर हम देखें तो हमारे पास जो भी हम Microsoft विंडो यूज़ कर रहे हैं उसका वर्जन अवेलेबल है, यानी कि आप अपनी विंडोज़ का जो भी वर्जन है उसको यहाँ से चेक कर सकते हैं आफ्टर update भी। तो इसको हम ओके करते हैं। ओके करने के बाद आपने क्या करना है, माई computer में आना है, सी ड्राइव में आपने चेक करना है कि आपकी जो सी ड्राइव है उसमें सिक्सटीन जी बी स्पेस रिक्वायर्ड है, यानी कि सिक्सटीन जी बी स्पेस आपके पास अवेलेबल है तो ही आप इसको update या upgrade कर सकते हैं। इसके बाद आपने क्या करना है, सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद ये बॉक्स हमारे पास अपीयर होगा। इस बॉक्स में हमने सिंपल सेलेक्ट करना है update एंड सिक्योरिटी, इसके ऊपर हमने क्लिक करना है। जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे ऑटोमेटिकली प्रोसेस जो है वो कंटिन्यू हो जाएगा, यानी कि Windows Update जो है वो रिफ्रेश होना शुरू हो जाएंगी, या जितनी भी updates हैं वो हमारे पास अवेलेबल हो जाएंगी, या आपके पास पहले ही अवेलेबल हो। आपने सिंपल क्या करना है, install now करना है। install now करेंगे तो ये तमाम जितनी भी यहाँ पर आपके पास updates होंगी वो download और install होने के बाद Pc आपका जो है वो रीस्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही ये रीस्टार्ट हो जाएगा तो आपने क्या करना है, यहाँ पर अगर हम देखें चेक फॉर updates है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो दोबारा रीचेक करेगा चेक फॉर updates के लिए। तो अगर आपकी जो विंडोज़ है या आपका जो computer है वहाँ पर Windows 11 install हो सकती है, तो यहाँ पर आपके पास जो Windows 11 की update है वो अवेलेबल होगी। आपने सिंपल क्या करना है, उसको download करना है, install करना है और अपने Pc को रीस्टार्ट करना है। इससे क्या होगा, आपकी जो Microsoft Windows है वो कन्वर्ट हो जाएगी Windows 10 से Windows 11 में। ये सिंपल और ऑफिशियल मेथड है जिससे आप अपनी विंडोज़ को upgrade कर सकते हैं Microsoft Windows के वर्जन में। तो ये सिंपल सा मेथड था, आप किस तरह अपनी विंडोज़ को upgrade कर सकते हैं। यहाँ पर हम देख सकते हैं मेरे पास कोई भी update अवेलेबल नहीं है। अगर यहाँ पर मेरे पास update अवेलेबल होती तो मैं यहाँ पर इसको install कर लेता, यानी कि Windows 10 से Windows 11 में इसको कन्वर्ट कर लेता बहुत ही आसानी के साथ। तो आप भी इसी तरह अपने सिस्टम से चेक कर सकते हैं कि क्या आपका जो सिस्टम है वो सपोर्टेड है।